Chunav Yatra के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। Chunav Yatra को लेकर इस वक्त हम पहुंचे हैं जनपद सिद्धार्थनगर में। युवा हैं, आपको क्या लगता है क्या मुद्दे यहाँ हावी रहते हैं?
यहाँ मुद्दे यही रहते हैं कि हर बार जुमलेबाजी होती रहती है, हर कोई नेता आता है। मुस्लिम बाहुल क्षेत्र था, यहाँ पाँच पच्चीस साल तीस साल जो भी थे मुस्लिम ही विधायक थे। इस बार रघुवेंद्र प्रताप सिंह को विधायक बने, उनसे जनता को बहुत उम्मीद थी, पर उस पर खरे नहीं उतरे।
सबसे ज़्यादा महंगाई और भ्रष्टाचारी इस सरकार में है और मुझे लग रहा है सबसे ज़्यादा अहम मुद्दा यही है कि देखो खाद दे, खाद देख लो, बिजली का देख लो, डीजल का देख लो, ये सही यही सब मुद्दा रहेगा। भ्रष्टाचारी की वजह से ये सरकार बदली जाएगी।
बेरोजगारी तो बहुत चरम सीमा पे आ गई है, जो है इस तरह से आ गई है कि लोग भुखमरी के कगार पे हैं, ये जान लीजिए। और वादे तो इन्होंने बहुत किए, लेकिन कुछ हकीकत जमीनी करके दिखाया नहीं।
भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, महंगाई, किसानों की व्यवस्था, किसान त्रस्त है, नौजवान त्रस्त है, इन मुद्दों को लेकर के हम चुनाव में इस बार हम लोग जो है भारतीय, मैं पूर्व में भारतीय जनता पार्टी का जो है सपोर्टर था। भारतीय जनता पार्टी को 2017 में हमने मतदान किया। स्थिति यह हुई कि यहाँ के विधायक वर्तमान में जिनको विकास का एक गंगा बहाना चाहिए, जनता को एक उम्मीद होती है कि हमारे क्षेत्र में सड़क हो, हमारे क्षेत्र में स्वास्थ्य सुविधा अच्छी हो, हमारे यहाँ विद्यालयों की स्थिति अच्छी हो, विद्यालयों में अच्छे अच्छे जो है आईटी कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना हो। यहाँ तक जो है यहाँ का एक हॉस्पिटल है बेवा, जिसको कई तरह की सुविधाएं देनी चाहिए, लेकिन हमारे जो वर्तमान विधायक हैं इन्होंने कोई सुविधा नहीं दिया।
सिर्फ गेट बन रहा है, गेट लाल भगवा गेट बनेगा और जितने प्रॉपर्टी फालतू में पड़े यहाँ पे, बजट हो या कुछ भी जमीन हो, उस पर हड़क के वहाँ पे, अ, किसी भगवान के नाम पे, किसी उनके नाम पे, सिर्फ वही किया जा रहा है और कुछ नहीं।
आप हमारे गांव में आपने प्रवेश किया होगा तो देखा ही होगा कि सड़क की क्या हाल है, क्या हाल नालियों की है। विकास तो आपको ज़मीनी स्तर पर दिखेगा।
बिजली वगैरह क्या है स्थिति है?
बिजली की शायद वसूली सबसे ज़्यादा इन्होंने की, हर सरकार से ज़्यादा वसूली इन्होंने की, लेकिन बिजली कब आएगी कब जाएगी इसका कोई पता ही नहीं, कोई शेड्यूल ही नहीं। इनका डाटा उठा के देख लीजिए।
इस बार का जो चुनाव होगा भ्रष्टाचार पे होगा, महंगाई पे होगा। कोरोना काल में जो अभी गैस सिलेंडर तक लोग नहीं दे पाए भाजपा के लोग, उस पे होगा। जनता काफ़ी नाराज है। यहाँ जो विधायक हैं वो योगी जी के बहुत करीबी हैं, लेकिन एकदम पूर्ण रूप से विफल हैं। कहीं ना आना है ना जाना है, कहीं रोड है, सिर्फ गेट बनवाने का काम विधायक राघवेंद्र प्रताप सिंह कर रहे हैं। उससे ज़्यादा तो यहाँ का मुझे किसी पार्टी से कोई बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है, लेकिन यहाँ उससे ज़्यादा चिंकू यादव जो समाजवादी से हैं, उससे ज़्यादा हर जगह साढ़े चार साल में हर मुद्दे पे लड़ाई लड़ने का काम किए हैं। ऐसे नेता की डुमरियागंज में ज़रूरत है।
बेरोजगारी, भ्रष्टाचारी है, ये सब हमारे यहाँ सब खत्म हो जाए। यहीं पर नहीं है, जहाँ भी देखो वहाँ पर भ्रष्टाचारी का ये है। और इस पार्टी जो हमारी समाजवादी पार्टी है, हम उससे काफ़ी ज़्यादा उम्मीद रखते हैं और इसमें भी उम्मीद थी, लेकिन इन्होंने कुछ ऐसा करके दिखाया नहीं।
ये सिर्फ दिखावे के तौर पे वापस लिया गया, वापस करेंगे या बिल फिर पास करेंगे। ये बहुत जल्दी UTTAR PRADEsh विधानसभा चुनाव के बाद तत्काल ये लागू करेंगे बिल वापस। ये सिर्फ दिखावा है। हाँ।
आपको क्या लगता है कि बिल वाकई वापस हुआ है?
मुझे तो एकदम से ऐसा लगता है कि चापलूसी कर रहे हैं और चटुकारता की राजनीति कर रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। ये ऐसा लग रहा है जैसे पांच राज्य में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, वो एक डर है, भय है कि कहीं हम हार ना जाएं। बिहार में जो हालत हुई है और प्रदेशों में जो पिछला चुनाव हुआ है पिछले साल, उसी के डर और भय से उन्होंने ये बिल को वापस करने का ऐलान किया है। क्योंकि 880 लोग जब किसान मर गए, आज एक साल से आंदोलन करते रहे, तब इनको नहीं समझ में आ रही थी बात। आज विधानसभा का चुनाव सर पे है, दो महीने लगभग चुनाव के बाकी हैं, तो वो बिल वापस कर रहे हैं।
इस टाइम कानून व्यवस्था सबसे ज़्यादा बिगड़ी हुई है और जो भी अधिकारी हैं सब भ्रष्ट होते जा रहे हैं। कोई भी किसी भी विभाग के अधिकारी सब भ्रष्ट होते जा रहे हैं इस टाइम।
वहाँ सी एस सी है, वहाँ लिया जा रहा है घूस और कमीशन सारी चीज़ें। किसानों को खाद नहीं मिल रही है, रातों रात अपना परेशान हो रहे हैं, गेहूँ खेत बोई नहीं जा रहा है। क्या सरकार दे रही है? सब कुछ एकदम वो है, सरकार हर मुद्दे पे विफल है।
महंगाई कम हो, बेरोजगारी कम हो, इस पर फेमस फोकस लेना चाहिए। और जो कि ऐसा है नहीं सर, आप यहाँ आए हैं और अभी आप मेरे गांव का भ्रमण करके देख लें कि आप जा नहीं सकते हैं। बूढ़े बुजुर्ग तो चलेंगे तो गिर जाएंगे। तो हम क्या उम्मीद रखें? पेपरों में, कागजों में तो बहुत कुछ सुनता हूँ, पर ज़मीनी हकीकत पे कुछ नहीं देख रहा हूँ।
बेरोजगारी सबसे मस्ट है, जो कि ज़रूरी है। युवा पढ़ लिख के बेचारे इधर उधर भटक रहे हैं, मुंबई जा रहे हैं, इधर UP में क्यों नहीं रोज़गार दे रही गवर्नमेंट, जबकि ज़रूरी है, UP में देना चाहिए गवर्नमेंट को रोज़गार। और रही बात बीजेपी की, उसने कोई काम किया नहीं है, सिर्फ भगवा रंग में रंग रही है पूरे प्रदेश को। गाड़ियों से लेके गांव के मस्जिद मंदिर हर जगह सिर्फ भगवा काम कर रहे हैं और एक भी रुपए का विकास नहीं हो रहा है इस पूरे प्रदेश में। डुमरियागंज के क्षेत्र के माननीय विधायक हैं जो रघुवेंद्र प्रताप सिंह, सिर्फ सोशल मीडिया पे एक कम्युनिटी को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, एक रुपए का काम नहीं करते हैं और दाहिने हाथ माने जाते हैं। सिर्फ कानून को अपने हाथ में लेके युवाओं को परेशान किया जाता है, जरा सी बात पे उनको थाने में भर दिया जाता है और एक से एक धाराएं लगाई जाती हैं उनके ऊपर, परेशान किया जाता है, गरीबों को, मजलूमों को परेशान किया जाता है और कुछ नहीं इस गवर्नमेंट।
यहाँ के लोगों का कहना है कानून व्यवस्था भी सही नहीं है और सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी, जो लगभग हर विधानसभा में देखने को वो यहाँ भी मिल रहा है। और रोजगार की बात करें तो ये ऐसा क्षेत्र है, यहाँ के तमाम युवा लाखों की संख्या में महानगरों में, मुंबई और दिल्ली में नौकरी करने के लिए जाते हैं। जाहिर है उनको यहाँ पे रोजगार नहीं मिल रहा है, तो आवश्यकता अभी इस बात की है कि इस क्षेत्र में रोजगार भी दिया जाए, कानून व्यवस्था और बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनका तो डेवलपमेंट होना ही है, लेकिन रोजगार बहरहाल एक बड़े मुद्दे के रूप में उभर रहा है। बने रहिए BHARAT SAMACHar के साथ, फिर मिलेंगे किसी अन्य विधानसभा में।